फिल्मे पुरान में आपका स्वाहगत हैं आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे इंडिया ने आज तक के इतियास में कितने आसकर आवार्ड जीते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का एपिसोड आसकर यानि उसे अकेडी में आवार्ड्स भी कहा जाता है ये अमेरिका में हर साल दिया जाता है आसकर आवार्ड्स के लिए नॉमिनेट होने वाली पहली भारतिय फिल्म थी 1957 में आई फिल्म मदर इंडिया जिसे बनाया था महभूब खान ने इस फिल्म को बेस्ट फॉरेंड फिल्म केटेगरी में नॉमिनेशन मिला था पर वो आवार्ड जीतने में असफल रही इंडिया से हर साल आसकर के लिए फिल्में बेजी जाती है पर आज तक सिर्फ तीन ही फिल्मों को नॉमिनेशन मिल पाया है जिसमें 1957 की मदर इंडिया 1988 में आई मिरा नायर की फिल्म सलाम बॉम्बे और लास्ट नॉमिनेशन मिलने वाली फिल्म थी 2001 में आई अशुतोष गोवारिकर की लगान 2001 से आज तक किसी भी फिल्म को नॉमिनेशन नहीं मिल पाया है आज तक किसी भी भारतिय फिल्म ने आशकर नहीं जिता है कोई-कोई 1982 की गांधी और 2008 की स्लम डॉग मिलेनियर को आशकर विनर बताते पर ये फिल्में इंडियन फिल्म कारों ने नहीं बनाई है इन फिल्मों में ज्यादातर कलाकार भारतिय थे और फिल्में यहीं के विश्यों पर आदारित थी पर ये दो भी फिल्में ब्रिटिश थी गांधी फिल्म बनाई थी रिचर्ड एटन बरो ने और स्लम डॉग मिलेनियर के डिरेक्टर थे ब्रिटिश डिरेक्टर डैनी बोयर आज तक कुल 11 भारतियों को आउसकर के लिए 16 आवर्ड केटेगरी में नॉमिनेशन मिला है जिसमें से 6 विक्तियों ने 7 आउसकर जीते है अब बात करते हैं आउसकर आउसकर जीतने वाले भारतियों के बारे में सबसे पहले आउसकर जीता भानु अथया वो ये आवर्ड जीतने वाली पहली भारतियों बनी उनको 1982 में आई रिचर एटनबरो की फिल्म गांधी के लिए बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए ये आवर्ड मिला था 1992 में सत्यजित रे को उनके सिनेमा की प्रतियोगदान के लिए अनररी आवर्ड दिया गया था एयार रह्मान ने स्लम डॉग मिलियनेर के लिए दो आस्कर आवर्ड जीते जिसमें बेस्ट बैक्डराउंड स्कोर और जै हो गाने के लिए बेस्ट ओरिजिनल सॉंग ये आवर्ड रह्मान ने गुलजार जी के साथ शेयर किया स्लम डॉग मिलियनेर के लिए ही रसुल पुकुटी को बेस्ट साउंड मिक्सिंग का आस्कर मिला था वनिता रंग राजू जो की एक इंडियन एनिमेटर है वे 2002 में आई एनिमेटेड होलिवूड फिल्म श्रिक के लिए जिस टीम ने एनिमेशन का काम किया था वे उस टीम का हिस्सा थी जिसने बेस्ट एनिमेटेड फिल्म का आस्कर जीता था इस साल आस्कर के लिए भारत से गली बॉइ फिल्म को भेजा गया था पर ये फिल्म आस्कर के लिए नॉमिनेट नहीं हो तो ये था आज का हमारा वीडियो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेर करो आगे ऐसी भी और वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत बूलना